फैशन के नाम पर आज होके भी जा रहे हैं बैट बैट गट और समझते हैं ये तो हला लेना साब पी लेंगे सब के साथ खड़े हैं सब पी रही हैं मैं नई पीओंगा आउटेटिट हो जाओंगा तो अब शराब पी रहे हैं थोड़ा सा एक दो चुलूब मैं पीलू फैश फैशन के नाम पर लोजवान ये समस्ते हैं कि थोड़ा अपनी ठाट बाट थोड़ा अपना रोप तब तबा थोड़ा सा मॉडरन इसम थोड़ा सा फैशन के नाम पर दो जो है ना कश सिगरेट पी लेंगे सब के साथ खड़े हैं सब पी रही हैं मैं नई पीओंगा तो आ और एक मसला हो गया है शराब को तो हराम समझते हैं लोक Be का एक बड़ा मसला हो गया ऐसा लोग समझते हैं मेरे भाई आओ यह समझने की कोशिश करो यह हुका जो हम पीते हैं या पिलाते हैं यह एक हुका जब एक इनसान पीता है एक कश उसकी लेता है इतना धुआ होता है ये तकरीबन सौ सिगरेट्स के बराबर एक कश में धुआ होता है इसके अंदर एक सिगरेट पीना और तुम्हारे हुके का एक कश आँ जर्दे को बाजू रख दो ठीक है आप करें कि इसमें तब बाकू नहीं इसमें नशे की चीज नहीं इसमें फ्लेवर डाल कर मज़ा ले रहा हूँ मैं तो मेरे भाई ये मज़ा में ही सजा है असल ये चीज़ समझने के कोशिश करो ये स्लो पॉईजन है इसमें क्या होता है जो हम चार कॉल जलाते है जो कोईला जलाते है इसमें मोनो अकसाइड होता है मुनो अक्साइड जो तुम्हारे फेपड़ों को तबा करके रख देता है तुम्हारे लंग्स को कैंसर में मुपतला कर देता है तुम्हें दिल की बीमारी में मुपतला कर देता है तुम्हारे अंदर बेट का कैंसर होने के पूरे चैंसस है तुम्हारे गले का कैंसर होने के पूरे चांसे है ये हुखका पीने की वज़े से मेरे भाई अल्ला तवारको ताला खुराण मजीद में वाजिय अंदास में कहता है सुरे बखरा के आतम मेरे वन नाइंटी फाई के अंदर अपने हाथों से अपने आपको हलाक ना करो अपने हाथों से अपने आपको ना मारो तुम जानती हो सिगरेट पीने से हलाक अदो सकती है तंबाकों से हलाक अदो सकती है हुका शीशा पीने से तुम्हें कैंसर लाहा को सकता है तुम्हारे फेपड़ों में कैंसर पेदा हो सकता है तुम्हारे फेपड़े खराब हो सकते है मुनो अक्साइड जा जाकर तुम्हारे अंदर बहुत सारी बीमारिया आ सकती है तुम यह जानते हो फिर भी तुम अगर पीते हो अल्ला तबारको ताला ने इसके लिए जायज नहीं रखा तुमारे लिए कि तुम अपने हाथों से हलाकत की तरफ जाओ मेरे भाई ये जायज नहीं है समझने की कोशिश करो और नौजवान ये समझता है इसके बगर चारा नहीं ऐसा हुका पीता कि हुके के बगर जिन्दा नहीं रिसकता है नहीं हुके के बगर जिन्दा नहीं रिसकता अल्ला हुएक्पर तमाशा बना दिये सब तरफ इत्ती फिकर इत्ती खाहश नभी की हदीसे सीखने के लिए होती आ खुर्बान ये उम्मत अल्हु अक्पर इतनी खाहश इतनी फिकर जितनी होके की और फैशन की बेकर की चीजों की है खुरान की दू आयतें सेकने की होती अल्लहु अक्पर ये उम्मत को फिर उपर उरूच पर जाने से कोई ने रुख सकता रब श्रह ली सदरी वयस्तिर ली अम्री वहलू रुद अम्री वहलू अल्लिसानी यफ्कहु को ली रब श्रह ली सदरी वयस्तिर ली अम्री वहलू अल्लुद अम्री वहलू अल्लिसानी यफ्कहु को ली अम्री वहलू अल्लुद अल्लिसानी यफ्कहु को लीफ्कहु को ल झाल झाल